नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले आज की मार्केट की बात करेंगे तो आज हम लोग को निफ्टी फिफ्टी में 65 पॉइंट्स का गिरावट देखने को मिलता है। पिछले कुछ वीडियोस में ही बात की थी कि 200 डेज़ का मूविंग एवरेज से सपोर्ट लेकर के निफ्टी फिफ्टी अच्छा पुल बैक ऊपर की तरफ दे सकता है और हम लोग को अच्छा मोमेंटम ऊपर की तरफ देखने को मिला और मार्केट का जो ऑल टाइम हाई है 18,400 का, उसको जाके टच करता है और यहाँ इस पिवट पे थोड़ा बहुत हम लोग को रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। तो एक बार फिर से मेथड को डिस्कस करेंगे। एक 20 का मूविंग एवरेज यूज करते हैं जो कि आपको ब्लू लाइन शो कर रहा होगा। दूसरा हम लोग 200 डेज के मूविंग एवरेज को यूज करते हैं जो कि आपको पिंक लाइन शो कर रहा होगा। और तीसरा इंडिकेटर हम लोग लगाते हैं पिवट पॉइंट या पिवट लाइन भी यूज करते हैं जो कि सपोर्ट या रेजिस्टेंस बताता है। तीनों इंडिकेटर जीरोधा के स्टडी सेक्शन में जाके लगा सकते हैं। कोई भी स्टॉक या ईटीएफ में हम लोग फर्स्ट एंट्री बनाते हैं दोस्तों जब प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में चले, या बेस्ट होता है 200 डेज के मूविंग एवरेज से अगर बहुत नीचे आता है, जैसे मार्केट में बहुत बड़ा फॉल हुआ था और 15,800 तक पहला लेवल टच किया था, उसके बाद हम लोग को 15,000 तक आते हुए दिखा था। तो इन दो लेवल्स पे हम लोग निफ्टी बीज ईटीएफ जो कि निफ्टी 50 इंडाइसेस पे बेस्ड है उसको बाई करने के लिए बोले थे। तो अगर बाई किए होंगे तो अच्छा एंट्री आप लोग को मिला होगा और अच्छा मोमेंटम ऊपर की तरफ कैप्चर किए होंगे। फिलहाल की बात करें तो 18,400 निफ्टी का ऑल टाइम हाई है। तो यहाँ पे अगर शॉर्ट टर्म के इन्वेस्टर हैं तो कुछ प्रॉफिट निफ्टी बीज में आप लोग बुक कर सकते हैं। प्रॉफिट बुकिंग भी बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर इस लेवल पे 16,000 या 15,000 के लेवल्स पे आप लोग निफ्टी बीज ईटीएफ को बाई किए हैं तो कुछ प्रॉफिट बुक कर ले। मान लीजिए 10 ईटीएफ है तो 3-4 ईटीएफ आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। सिमिलरली अगर 100 ईटीएफ है तो 30-40 आप लोग प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। वहीं अगर वीकली चार्ट पे अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर की हम लोग बात करें तो वीकली चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं कि प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से वीकली चार्ट पे भी बहुत ही ऊपर चल रहा है, क्योंकि पिछले एक डेढ़ साल में अच्छा मोमेंटम हम लोग को निफ्टी 50 में देखने को मिला था। तो 18,400 ऑल टाइम हाई है, तो वहीं पे भी रेजिस्टेंस मिल रहा है। तो इस रेजिस्टेंस को अगर ब्रेक करता है निफ्टी 50 तो ऊपर जाने का चांसेस बनेगा, नहीं तो फिर से हम लोग को 20 के मूविंग एवरेज तक आते हुए दिख सकता है। तो आने वाले दिनों में कुछ हम लोग को पुल बैक निफ्टी 50 में देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल हम लोग को निफ्टी बीज ईटीएफ में कोई बाइंग इनिशिएट नहीं करना है, क्योंकि हम लोग 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में ऑलरेडी हम लोग बाई करने के लिए बोले थे। यहाँ पे हम लोग को डब्लू पैटर्न जैसा भी दिखा था, तो यहाँ पे बाई करते तो अच्छा एंट्री आप लोग को मिल सकता था। तो निफ्टी बीज ईटीएफ में फिलहाल वेट एंड वॉच करें, कुछ प्रॉफिट बुक करना है तो कर सकते हैं। और पहला स्टॉक के बारे में बात करेंगे ट्राइडेंट लिमिटेड के बारे में। लगातार इसमें गिरावट होते हुए दिख रहा है। पहले मल्टीबैगर स्टॉक रहा है पास्ट में और बढ़िया रिटर्न हम लोग को निकाल करके दिया था। प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से इसमें बहुत ही ऊपर चल रहा था, तो यहाँ पे हम लोग को कुछ प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए था, क्योंकि जब प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चलता है तो F I I D I S का सेलिंग आता है। और ट्राइडेंट का क्वार्टरली रिजल्ट भी इस क्वार्टर का अच्छा नहीं आया है, जिसके कारण हम लोग को बड़ा फॉल होते हुए ट्राइडेंट में दिख रहा है।
ट्राइडेंट की बात करें तो शानदार कंपनी है, टेक्सटाइल सेक्टर से जुड़ा हुआ, तो इसमें फ़िलहाल हम लोग बाइंग कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत अभी हम लोग को लेवल्स के लिए वेट करना पड़ेगा क्योंकि अभी बहुत ही बड़ा कंसोलिडेशन का दौर इसमें हम लोग को देखने को मिल रहा है। इन दो तीन लेवल्स पे अगर बाई किए होंगे तो ठीक है, नहीं तो फिलहाल इसमें वेट एंड वॉच करना पड़ेगा। और ट्राइडेंट में अगर लेवल्स की बात करते हैं तो 20 के मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग देता है दोस्तों, तब हम लोग बाई करेंगे। 36 के ऊपर लेवल्स पे बाई कीजिएगा, 36 से नीचे हम लोग को बाइंग नहीं करना है क्योंकि लगातार गिरावट का दौर इसमें चल रहा है और भी हम लोग को गिरावट होते हुए दिख सकता है। ट्रायंगल पैटर्न है और ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट हम लोग को नीचे की तरफ होते हुए दिख रहा है, तो बड़ा फॉल एक्सपेक्टेड है ट्राइडेंट में, इसलिए बाइंग करने से बचना है। थोड़ा बहुत अगर ऊपर की तरफ पुल बैक होता है बढ़िया 3-4% का ग्रीन कैंडल तभी बाई करें, नहीं तो वेट एंड वॉच करें। लोअर पिवट्स का पहला पिवट हम लोग को 33 पर देखने को मिलेगा और दूसरा लेवल हम लोग को 31.68 पे देखने को मिलेगा। अगर इस लेवल पे अच्छा सपोर्ट दिखता है तब हम लोग को बाइंग करना है, नहीं तो वेट एंड वॉच करना है ट्राइडेंट में। अगर पहले से है तो बने रहें, ज़्यादा इसमें एवरेजिंग करने का हम लोग को ज़रूरत नहीं है, मात्र 1 से 2% ही अपने टोटल पोर्टफोलियो का वेटेज देना है। ये सेक्टर थोड़ा वोलेटाइल रहता है टेक्सटाइल सेक्टर, इसलिए ज़्यादा हम लोग को अपने पोर्टफोलियो का वेटेज इसमें नहीं देना है। और बात करें हम लोग क्वार्टरली रिजल्ट्स की ट्राइडेंट में, तो सेल्स जहां सितंबर 2021 के क्वार्टर में रहा है 1692 करोड़ का, जो कि घट के हो चुका है सितंबर 2022 के क्वार्टर में 1438 करोड़ का। तो बहुत ही हम लोग को गिरावट देखने को सेल्स में ट्राइडेंट में मिल रहा है, जो कि अच्छी बात नहीं है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी हम लोग को गिरते हुए दिख रहा है क्योंकि एक्सपेंसेस बढ़ते हुए दिख रहा है। वहीं अगर नेट प्रॉफिट की बात करें तो 235 करोड़ का नेट प्रॉफिट जहां सितंबर 2021 के क्वार्टर में देखने को मिला था, जो कि घट के हो चुका है 37 करोड़ का। तो नेट प्रॉफिट में स्टीप हम लोग को डिक्रीज देखने को मिल रहा है। और सबसे मेन रीजन जो नेट प्रॉफिट में इतना डिक्रीज का हम लोग को देखने को मिल रहा है वो मेन एट्रीब्यूशन है जीएसटी हाइक हुआ है अपैरल्स और क्लोथिंग में, इसके कारण हम लोग को ज़्यादा हम लोग को गिरावट होते हुए दिख रहा है ट्राइडेंट में। वहीं अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर्स के पास करीब 72.94% का होल्डिंग है, जो कि इंटैक्ट है, बहुत ही अच्छी बात है। प्रमोटर्स के पास बड़ा होल्डिंग है 73% के करीब। वहीं एफ I Is की बात करें तो मात्र 2.59% का होल्डिंग एफ I Is के पास है, तो एफ I Is का होल्डिंग इसमें कम है। पिछले क्वार्टर की तुलना में एफ I Is ने स्टेक को कम किया है क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग इसमें ज़रूरी था। प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा था, इसमें ट्राइडेंट में प्रॉफिट बुकिंग आया था। वहीं अगर डी I S की बात करें तो 0.05% का होल्डिंग डी I S के पास है, तो बहुत कम होल्डिंग एफ I I D I S के पास है। 2.65% के करीब का होल्डिंग ही मात्र डी I S और एफ I S मिला करके है। वहीं अगर गवर्नमेंट की होल्डिंग की बात करें तो 0% का होल्डिंग गवर्नमेंट के पास है, तो गवर्नमेंट का होल्डिंग इसमें अभी नहीं है। वहीं अगर पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास 22.65% का होल्डिंग पब्लिक के पास है, अदर्स के पास 1.76% का होल्डिंग है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न उतना अच्छा नहीं है ट्राइडेंट का, इसका हम लोग को ध्यान रखना है।
और नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे दोस्तों, Polyplex के बारे में। लगातार गिरावट इसमें भी होते हुए दिख रहा था और इसका भी क्वार्टरली रिजल्ट थोड़ा सबड्यूड रहा था। प्लास्टिक सेक्टर का एक दिग्गज कंपनी है, प्लास्टिक फिल्म पैकेजिंग वगैरह में ये मार्केट लीडर है। Polyplex की बात करें तो प्राइस 200 डेज का मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर इसमें भी चल रहा था और यहाँ पे पिवट का रेजिस्टेंस भी था। डबल टॉप का फॉर्मेशन होता है जो कि बेरिश पैटर्न है, वहीं से हम लोग को सेलिंग देखने को मिला और लगातार गिरावट Polyplex में भी होते हुए दिखता है। फिलहाल की बात करें तो जब प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में आता है तो पहला एंट्री लेने के लिए बोलते हैं। ट्रायंगल पैटर्न था जिसका ब्रेकआउट नीचे की तरफ होता है तो बड़ा फॉल होते हुए Polyplex में दिख रहा है। फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे आ चुका है और 20 के मूविंग एवरेज से ऊपर भी हम लोग को आते हुए दिखा है। तो यहाँ पे भी हम लोग बाई करने के लिए बोले थे Polyplex में, अभी भी बढ़िया लेवल्स पे आपको मिल रहा है। प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा है जो कि बेस्ट बाइंग लोकेशन होता है। तो अगर इस लेवल पे दोस्तों एक बढ़िया सा ग्रीन कैंडल और भी देखने को मिलता है, एक दो परसेंट का भी आपको ग्रीन कैंडल देखने को मिले तो ज़रूर से बाई करना है। लेवल्स की बात करें तो 1850 के लेवल्स पे आप लोग ज़रूर से बाई कर सकते हैं। इसके ऊपर लेवल्स पे जाता है तो Polyplex में ज़रूर से बाई करें। ऊपर के प्राइस पे अगर फंसे हुए तो यहाँ पे कुछ एवरेज कर लें या फ्रेश एंट्री आपको लेना है तो फ्रेश एंट्री भी आप लोग बना सकते हैं। Polyplex में अभी अच्छा आपको लोकेशन पे मिल रहा है। तो अगर वीकली चार्ट पे भी देखना है तो वीकली चार्ट पे भी हम लोग देख सकते हैं प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा था। तो इसमें भी हम लोग प्रॉफिट बुकिंग का सलाह दिए थे क्योंकि बहुत ही अच्छा रिटर्न पास्ट में Polyplex ने निकाल करके दिया था। प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर जा चुका था, ऐसे में एफ I I days का सेलिंग आता है। फिलहाल की बात करें तो वीकली चार्ट पे भी 1553 पे पिवट का सपोर्ट है, तो अच्छा लेवल्स पे यहाँ पे बाई कर सकते हैं, यहाँ से प्राइस टर्न ले सकता है। तो अगर मान लीजिए यहाँ से टर्न नहीं लेता है तो फिर 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में आएगा वीकली चार्ट पे, तो और भी बड़ा क्वांटिटी आप लोग बाई कर सकते हैं, लेकिन स्मॉल क्वांटिटी यहाँ पे ज़रूर से आपको बाई करके चलना चाहिए। और नेक्स्ट बात करेंगे डीमार्ट या एवेन्यू सुपर मार्ट्स के बारे में। राधा किशन दमानी जी का फ्लैगशिप कंपनी है, सुपर चेन रिटेल का बिजनेस करता है, लगातार इसमें भी गिरावट होते हुए दिख रहा है। फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में आ चुका था, उसके बाद यहाँ पे कोई सपोर्ट नहीं दिखता है। पहले तो 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में पिछली बार सपोर्ट दिखा था, तो हम लोग डीमार्ट में कुछ अगर बाई करना था तो इस लेवल पे आप लोग कर सकते थे। उसके बाद लगातार गिरावट का दौर इसमें देखने को मिल रहा है। क्वार्टरली रिजल्ट बहुत ही अच्छा है, लेकिन चार्ट पैटर्न वीक है, तो क्वार्टरली रिजल्ट्स का भी मैटर नहीं करेगा, गिरावट होगा ही। तो डीमार्ट में भी गिरावट अभी और भी जारी रह सकता है। 3853 का लोअर पिवट का सपोर्ट है, तो यहाँ पे आने दीजिए, अगर कुछ सपोर्ट दिखता है तब हम लोग डीमार्ट में कुछ एवरेज कर सकते हैं। अगर इस पिवट को भी ब्रेक कर देगा दोस्तों तो और भी बड़ा फॉल होते हुए दिख सकता है नियर टर्म में, और हम लोग को नीचे लोअर पिवट पे आते हुए दिख सकता है, करीब 3363 का पिवट पे भी आते हुए दिख सकता है डीमार्ट। लगातार गिरावट इसमें हो रहा है। वीकली चार्ट पे भी देख सकते हैं। वीकली चार्ट पे अगर हम लोग देखेंगे तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही इसमें ऊपर चल रहा था।
और प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी बहुत ही हाई जा चुका था। प्राइस टू अर्निंग रेशियो इसका 300 को क्रॉस कर चुका था, तो बहुत ही ज़्यादा ओवर वैल्यूड हो चुका था। तो इस क्रम में हम लोग बात किए थे कि डीमार्ट में कुछ प्रॉफिट बुक करना है तो कर सकते हैं। और फिलहाल भी डीमार्ट में 4393 पे हम लोग को यहाँ के पिवट पे थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है, जो कि और भी कंटिन्यू रह सकता है और 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में भी डीमार्ट में आते हुए दिख सकता है। पिछला बार हम लोग को करीब 3500 के लेवल पे अच्छा सपोर्ट डीमार्ट में दिखा था, तो इस लेवल पे अगर फिर से सपोर्ट दिखता है वीकली चार्ट पे तो बड़ा क्वांटिटी बाई करेंगे, नहीं तो डेली चार्ट पे अगर बाई करते हैं तो बहुत ही स्मॉल क्वांटिटीज़ में ही बाई करके चलना चाहिए, क्योंकि इसमें अभी थोड़ा साइडवेज मोमेंटम चलते हुए दिख सकता है। पिछली बार अगर 200 डेज के मूविंग एवरेज के बहुत ही नीचे आया था तो इस लेवल पे हम लोग बाई करने के लिए बोले थे, डब्लू पैटर्न जैसा हम लोग को दिख रहा था, तो यहाँ पे अगर बाई करते तो डीमार्ट में भी अच्छा एंट्री आप लोग को मिलता है, 3500 के प्राइस पे बाई करते। तो डीमार्ट में दोस्तों फिलहाल कोई बाइंग इनिशिएट नहीं करना है, इसमें वेट एंड वॉच ही करना है और दोनों पिवट का वेट करना है। जिस पिवट पे अच्छा सपोर्ट दिखेगा कुछ बाई कीजिएगा, नहीं तो फिलहाल हम लोग को डीमार्ट में कोई बाइंग इनिशिएट नहीं करना है। और आज के लास्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे Trident के बारे में। दिग्गज कंपनी है, ज्वेलरी सेगमेंट का मार्केट लीडर है, लगातार इसमें भी गिरावट होते हुए दिख रहा था। बहुत ही अच्छा रिटर्न इसने भी पास में निकाल करके दिया है और प्राइस 200 डेज की मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चला था। डबल टॉप का इसमें भी फॉर्मेशन हम लोग को देखने को मिला और बड़ा फॉल Trident में भी होते हुए दिख रहा था। इसमें भी प्राइस टू अर्निंग रेशियो बहुत ही हाई जा चुका था और यहाँ पे ट्रायंगल पैटर्न भी हम लोग को दिख रहा है। ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट बहुत ही पावरफुल होता है, जिधर भी होता है नीचे की तरफ ब्रेकआउट देखने को मिला और Trident में बड़ा फॉल होते हुए दिखता है। तो अगर फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से नीचे आया था Trident में, अच्छा हम लोग को सपोर्ट दिखा था, इस पिवट पे हैमर कैंडल वगैरह भी मिला था और बढ़िया सा ग्रीन कैंडल दिखा था। तो इस लेवल पे हम लोग Trident में बाई करने के लिए बोले थे। तो 2000 के लेवल पे हम लोग बाई करने के लिए बोले थे, अगर बाई किए होंगे तो अच्छा एंट्री आप लोग को Trident में मिला होगा। उसके बाद फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में ही साइडवेज मोमेंटम चलते हुए दिख रहा है। तो फिलहाल Trident में कोई बाइंग इनिशिएट नहीं करना है। यहाँ पे अच्छा रेजिस्टेंस हम लोग को करीब 2600 के लेवल्स पे देखने को मिल रहा है। तो फिलहाल वेट एंड वॉच करें, 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में आता है प्राइस, तब हम लोग बाइंग करेंगे। वीकली चार्ट पे भी आप लोग देख सकते हैं, वीकली चार्ट पे अगर प्राइस देख रहे हैं हम लोग 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा था, तो इस क्रम में प्रॉफिट बुकिंग बहुत ही ज़रूरी होता है। प्राइस जब 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चले वीकली चार्ट पे, मान लीजिए 10 स्टॉक है तो 3-4 स्टॉक जरूर से प्रॉफिट बुक कर लें। इस लेवल को बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट दे रहा है Trident. तो अगर इस लेवल का ब्रेकआउट ऊपर की तरफ नहीं होता है तो Trident में बड़ा फॉल होते हुए हम लोग को दिख सकता है और फिर से प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में आ सकता है। डेली चार्ट पे पहले आएगा, फिर वीकली चार्ट पे हम लोग को इस पिवट पे आते हुए दिख सकता है। तो Trident में भी फिलहाल वेट एंड वॉच करें, थोड़ा बहुत अगर सपोर्ट मिलता है तब हम लोग बाई करेंगे। वीकली चार्ट पे नहीं बाई करते हैं हम लोग, डेली चार्ट पे एंट्री बनाते हैं। वीकली चार्ट पे प्रॉफिट बुकिंग के लिए रखेंगे या बड़ा क्वांटिटी बाई करना है तो अब हम लोग वीकली चार्ट का प्रयोग करते हैं। Trident में हम लोग बाई करेंगे 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में। तो फिलहाल इसमें भी कोई बाइंग हम लोग को नहीं करना है, पहले से है स्टॉक तो बने रहें या कुछ प्रॉफिट बुकिंग भी Trident में कर सकते हैं। Trident बहुत ही क्वालिटी स्टॉक है, बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ है, तनिष्क का शोरूम इसी का होता है, आईवेयर ज्वेलरी सेगमेंट में मार्केट लीडर है। तो होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।